हेलो माइडियर अन्लाइन स्टुदेंट्स आई होप आप सब अच्छे होंगे और यार दूइंग वेरी वेल एंड आप लोग मन लगा के पढ़ रहे होंगे तोड़े वी आर गोइंग तो फर्दर प्रोसीड अवर प्रोसीड आवर पी ब्लॉक एलिमेंट एंड आज जो है हम लोग डिसकस करने वाले ग्रूप 15 में नाइट्रोजन के बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपाउंड अमोनिया को ले करके इससे पहले हम लोग ने ग्रूप 15 में नाइट्रोजन फैमिली की फिजिकल प्रोपरटीज को डिसकस कर दिया है जिनोंने अभी तक उसको नहीं को आगे बढ़ाते वे डिसकस करेंगे अमोनिया को सो विदाउट वेस्टिंग और यूर टाइम लेट स्टार्ट टॉपिक तो स्टूडेंट्स आज जो है हम लोग डिसकस करने वाले अमोनिया को ठीक है इसको इसटार्ट करने से पहले मैंने आप लोगं को एक क्वेंद्टयन दिया था और बहुत ही इंट्रस्टिंग वेश्टन था फोस्फोरश फॉस्फोरश आरंसेनिक आर्सेनिक सेनिक एंड एंटी मनी एंटी मनी इसकी जो बॉंड एंथेल्पी है सिंगल बॉंड एंथेल्पी किसके केस में सबसे जादा होगी तो जैसा कि हम लोग पढ़ते आये हैं अभी तक इनौर्गनिक के अंदर में और मेजरली में ग्रूप के अंदर में कि यहां पर जो ओवरलापिंग होगी बेटा टूपी टूपी के बीच में होगी यहां पर जो ओवरलापिंग होगी वह थ्रीपी थ्रीपी के बीच में होगी यहां पर जो ओवरलापिंग होगी फाइपी फाइपी के बीच में होगी तो नीचे जाने पर क्या हो इन्टलपी को सिंगल बॉण एंथिल्पी का मतलब क्या है कि सिंगल बॉण को तोड़ने में जो एनरजी लग रही होगी सिंगल बॉण इन्फिल्पी को फॉस्फफ़रस की बॉन एंथलिपी सबसे ज़्यादा होती है single बॉन एंथलिपी की बात करो in comparison to nitrogen and in comparison to arsenic ठीक है तो सबसे ज़्यादा आपकी बॉन एंथलिपी जोगी हो phosphorus phosphorus की होगी देन nitrogen nitrogen की होगी and then arsenic arsenic and then so on. इस पीरेट के लिए याद करने का तरीखा यह है ठीर टूर यानि जो फॉसह्फरय से वो थीरीरड को बिलोंग करता है इस गुरूप में बीटा nitrogen का size है जैसा कि हम लोग इसके animalist behavior को देखें तो nitrogen का size वो बहुत छोटा है nitrogen को size है वो बहुत छोटा है और जब छोटा होगा तो इसमें inter electronic repulsion जादा होगा, अगर size चोटा है तो इसमें inter electronic repulsion जादा होगा और जब inter electronic repulsion जादा होगा तो distance क्या होगा? इटम्सका distance दूर हो जाएगा और अगर distance दूर हो जाएगा तो bond enthalpy automatically आपकी कम हो जाएगी, तो इसके case में हो क्या रहा है students कि आपके पास में nitrogen nitrogen की जो bond length है bond length increases due to electron repulsion between electron repulsion between nitrogen nitrogen atom between nitrogen nitrogen atom as of its small size as of its small size इसके small size की वज़े से और इसी वज़े से इसी वज़े से क्या होता है it have low single bond dissociation enthalpy in comparison to phosphorus in comparison to phosphorus okay so I hope आप लोगों को एक concept समद्ध में आओगा आपको बहुत सारी anomalous behavior मिलेंगे first group elements मतलब जो first period के element होंगे आपके किसी भी particular group के अंदर में उनमें बहुत anomalous behavior मिलेंगे इसलिए उनको हम लोग typical elements भी बोल देते हैं तो चलिए आगे हम लोग डिसकस करते हैं ammonia को उसकी preparation को तो students पहला method है हमारे पास में ammonia preparation के लिए यूरिया की तो बहुत ही interesting कहानी आपको पता भी होगी तो it was the first organic compound that was discovered accidentally in chemistry lab in 1826 तो अगर यूरिया है यूरिया का आपका hydrolysis कराओगे तो यह form करता है ammonium carbonate यह क्या form करता है आपका ammonium carbonate और अगर ammonium carbonate को further आप heat करेंगे तो form करता है आपके पास में ammonia plus water and साथ में release करेगा आपका CO2 gas को so this is the first method by which we can prepare ammonia और यह आपका NCRT में भी mentioned है ठीक है इसको याद रखेगा आप लोग को यह काफी important method है ठीक है simple याद रखना है कि यूरिया का जब लोग hydrolysis करवाते है hydrolysis का मतलब क्या है water की presence में तोड़ना ठीक है इन presence of water किसी भी compound को तोड़ना that is known as hydrolysis second form करेगा आपका ammonium carbonate और carbonate को अगर आप further heat कराएंगे salt को तो फॉर्म करता आपका ammonia साथ में water release करेगा और CO2 another method जो है हमारे पास में यह basically class 11 में आप लोगों के पास में कुछ physical कुछ chemical properties होती थी group first और group 13 elements की उन्हीं पर based है अगर हम देखे तो बेटा यह nitride form कर रहा है तो अगर हम लो लोगों को थोड़ा सा मैं class 11th में ले जाओं और साथी साथ जो nitrogen part है आपका NCRAT का उसमें इन reaction को mention किया गया है कि किसी भी metal को metal में भी कुछ certain जैसे first group के अंदर में सिर्व lithium आपका nitrogen के साथ react करते हैं ठीक है तो अगर क्या करते हम लोग lithium को react कराते हैं यहां लीथियम को react करा अगर हम इसको हीट कराते हैं रीजन है अधर मेंबर क्यों नहीं बना पाएंगे sodium बगएर तो उसके पीछे रीजन होगता size बढ़ जाता है size बढ़ जाएगा तो easily वो इसके साथ interact नहीं कर पाएंगे उसी तरीके से आप क्या कर सकते हो magnesium nitride को भी form करा सकते हो बट हमारा concern उनकी preparation नहीं है या उनकी properties को लेकर कर नहीं है हमारा major concern क्या है यहां पर अगर हम क्या करते हैं नाइट्राइट्स को इन नाइट्राइट्स को hydrolyze करवाते हैं डिकंपोस कराते तो फॉर्म करते हैं aluminum hydroxide और साथ में फॉर्म करते हैं आपका ammonia यह फॉर्म करेंगे जो inorganic reaction है सबसे बड़ी दिक्कत नहीं है कि inorganic reaction को balance करना तो मैं आपको इस चीज बता रहा हूं यहां पर कि कोई भी अगर inorganic reaction balance करनी है तो just look out the balance factor ठीक है जो आपके पास में x factor होता है उसको देखें जैसे for example इसके अंदर में aluminum के अंदर में यहां पर प्लस 3 charge और nitrogen पर भ पास में इसका जो x factor हो गया that is 3 इसका x factor हो गया 3 balance factor जो है और इस h2o के अंदर में h plus 7 oh minus है तो यहां पर balance factor हो गया आपको 1 now cross multiply कर दीजे now इसको आप लोग cross multiply कर देंगे तो जब आप cross multiply करेंगे तो देखें यहां पर 3 आएगा और यह 3 इसके इनके balance के respect में आप इनके इनको balance करने के बाद further आप इनको balance out कर सकते हैं similarly आप इसके case में देखें तो यहां पर आपके पास में जो वैलेंची फेक्टर होगा एक मैगनेशन यहां पर तीन मैगनेशन में तो एक टोटल आपका एक वैलेंची फेक्टर निकल गाएगा 6 और यहां पर आपके पास वैलेंची इसको आपके पास content बहुत सारा हो जाएगा लेकिन last में आपको last week जब exam का जाता है तो you have to make some short notes आपको कॉपी में एक page में सारी reaction को लिखना है ताकि आप बार बार देखें और इनको memorize कर सके क्योंकि reactions याद होंगी आप तभी questions को deal कर पाएंगे क्योंकि as such को mechanism नहीं होता होत इंजम पर हम लोग इतना डिटेल में नहीं जा सकते शीच को लेकर नाओ दियर स्टुडेंट जो अगला method है हमारे पास में that is the by action of any base on ammonium salt नाओ यह जो ammonium salt होता है स्टुडेंट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् अध्य रोक्साइड आए ओके नाओ जन्रली इंको क्या कर दीजिए जो आयन से आयन को मिले का क्या है आपको मिलेगा आपको मिलेगा ammonium hydroxide और साथ में आपका मिलेगा नसइला आप देख लीजिए यहां पर आपके पास विंदैट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् आमोनीय त्साध में क्या प्रेशनच आपका जीक emerge सकते हो शौनिछांपल हम लोग ले लिए यह मुझा अमोनियम फॉस्पेट को तो घ्रेष्ट हम की पासается और इस ammonium phosphate को अगर हम लोग क्या करते हैं, magnesium hydroxide के साथ react करवाते हैं, इस ammonium phosphate को हम लोग magnesium hydroxide के साथ में react करवाते हैं, अगेन आप देखेंगे यहापे, तो आप लोग क्या करिए, सबसे पहले जो ions है, इन ions को क्या कर दीजे, आपस में balance out कर लीजे, ठीक है, exchange कर वा लीजे, बनेगा, यहां से क्या बनेगा, आपके पास में, यहां से बनेगा, आपके पास में, अमोनियम hydroxide, ठीक है, NH4OH का formation होगा, और साथ ही साथ आपके पास में बनेगा, magnesium phosphate, Mg का whole twice, pure 4 का, Mg3, pure 4 का whole twice, magnesium phosphate का formation होगा, ठीक है, simple ion exchange है, इस पर minus 3 charge है, आपके पास में, यहापे plus 2 charge ह इस अमोनियम hydroxide is again going to form, अगें यह तूटने वाला है, किसमें students, अगें यह तूटने वाला है, आपके पास में, अमोनियम प्लस, वाटर और साथ में क्या release करेगा, साथ में आपका release करेगा, magnesium phosphate, Mg3, pure 4 का, whole twice, okay, now, बात आती है, balancing को लेकर के sir, कि इसको balance कैसे करें, तो अभी थोड़ी दिए पहले मैंने आपको बताया था, कि यहाँ पर आपके पास में balance करने के लिए x factor देखे, तो अगर मैं इसमें देखूं तो इसका x factor है, this is 3 और इसका जो x factor है, वो है 2, इसका x factor इससे multiply कर दीजे, तो यह बन जाएगा आपका 3, और इसका max factor इससे multiply कर दीजे, तो क्या बन जाएगा आपका 2, तो overall जो आपके पास में balancing है, अब इस तरीके से हो गई है, और इसके respect में आप क्या कर सकते हैं, इसके respect में other members को आप balance out कर सकते हैं, तो जैसे magnesium तो आपका balance है, अगर हम लोग ammonia nitrogen की बात करें, तो total nitrogen आपके पास 6 है, तो यहाँ पर किसे multiply कर दीजे, आप लोग 6 से multiply कर दीजे, next जो आपके पास में बची बात रही oxygen की, तो oxygen कितना है, 4 to 8 और यहाँ पर कितना आपके पास है, 6 यानि 14 है, और आपके पास में वहाँ पर कितना present है, 4 to 8 यानि 6 बचने, तो यहाँ पर आप कर दीजे 6 से multiply, तो जब आप वहाँ से 6 से multiply कर देंगे, तो आप लोग easily इस reaction को solve कर सकते हैं, तो यह तो था आप लोगों के पास में ammonia के preparation को ले करके, next हम लोग discuss करेंगे, आगे किस तरीके से properties हम लोग deal करते हैं, तो dear students, मैंने आप लोगों से यह तीन method discuss किये, for the preparation of ammonia, now one of the important, one of the important reaction, जिससे हम लोग क्या कर सकते है, preparation of ammonia को discuss करते हैं, आइए देखते हैं कौ मारे पास में, ammonia preparation का, that is, heber's process, जो के एक industrial method है, और यह पूरा का पूरा बेस्ट आपका ली चैटिलर फिंसिपल पे, इसका जो application part है, पूरा का पूरा बेस्ट आपका ली चैटिलर फिंसिपल पे, तो इसके according क्या कि, जम nitrogen rate करता, hydrogen के साथ में, तो form करेगा two moles of ammonia, और इस पू इसका मतलब यहां पर क्या follow होने वाला है, और ली चैटिलर फिंसिपल क्या बोलता है, कि कोई भी factor जो reaction को effect करता है, अगर मालो हम लोग concentration बढ़ाते हैं, तो concentration जब बढ़ा रहे हम लोग reactant की, तो reaction उस direction में जाएगी, ताकि उस effect को क्या कर सके, उस effect को कम किया जा सके, उस effect क कर रहे हैं तो फॉर्म कर रहे है, तो फॉर्म कर रहे है, तो इसका कहने का मतलब यह है कि number of gases, क्या कर रहे है, decrease कर रहे है, यानि थर्मोडानमिक लिए reaction favorable नहीं है, ठीक अगर हम लोग इस reaction की thermodynamics study करें, तो वो favorable नहीं है, तो किस तरीके से इसमें प्रूडट की येल्ड बढ प्रेशर को बढ़ा देते हैं, तो जब लोग प्रेशर को बढ़ा देंगे, यानि reactant molecule का pressure बढ़ा देंगे, तो number of mole बढ़ जाएंगे, अब reaction उस direction में जाना जाएगी, उस तरफ shift होना चाहेगी, ताकि उस pressure को क्या कर सके, उस pressure को counter करके नीचे ला सके, और ऐसा कैसे possible है, अ number of moles आपके कम हो जाएं, और जब यह number of moles कम हो जाते हैं, तो automatically system का जो pressure हो क्या हो जाता है, कम हो जाता है, तो इससे यह लिचेटलियर पिंसपल के application पर भीज दी आपकी, यहां पर हम लोग क्या यूज कर रहें, हाई pressure को यूज कर दें, ना तो दूसरा factor यहां पर देखें, दूसरा factor जो आपके पास में यह जो reaction आपकी low temperature पर हो रही है, और इस pressure के comparison में, ठीक है, लेकिन आपके पास में approximately 500 degree Celsius का temperature आपको चाहिए, ताकि हम क्या कर सके, इस nitrogen nitrogen bond को form कर सके, this nitrogen bond is very strong, इसकी approximate जो energy है, 942 kJ per mole के approximately इन तीनों bond को तोड़ने के energy चाहिए होगी है, तो ऐसा न consolidate किया जाता है, ठीक है, तो उतरा detail में हम लोगों को जाना नहीं है, one of the important, जो है यहाँ पर catalyst, ठीक है, reaction को optimize किया गया, optimize कर यह पाया गया, optimization का मतलब है, study की गई, reaction के different, different conditions के अंदर में, और यह पाया गया कि यहाँ पर आपके पास में, जो catalyst होता है, that is small amount of iron oxide, okay, और साथ मे इसके promoter का जो काम करते हैं, that is aluminum oxide और साथ में potassium का oxide हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, use करते हैं, okay, तो these are kind of co-factor जो इसकी catalyst के activity को बता रहे हैं, यह heterogeneous based reaction है, heterogeneous catalyst based reaction है आपकी, और इसमें हम लोग क्या पढ़ रहे है, ammonia का formation, एक चीद में आपको बता दू, इस reaction के लिए delta H की value negative होती है, और यह around आपका minus 46 kilojoule पर मुल्गे करीब होती है, okay, यानि आपके पास में reaction in terms of enthalpy, वो favorable है आगे की तरफ में, तो I hope आप लोगों को समझ में आओगा, या भी वेटा, दो condition देखना जरूर मैंने, मैंने जो खुद भी जो exam दिये हैं, कई एक दो exam दिये हैं, उनमें यह pressure और temperature को लिए questions पूछा गया है, ठीक है, तो यह बहुत important factor, इस reaction का, इसको आप समझिए, further इनको याद रख लीजिएगा कि कौन-कौन से catalyst use होते हैं, iron oxide use होता है, red dot iron भी भी use किया जाता है, और यह further आपके इसकी conditions है, now dear students, हम लोग ने अभी discuss किया, preparation of ammonia, now हम लोग discuss करने वाले हैं, आपका properties of ammonia, तो सबसे पहले हैं, हम लोग discuss करेंगे, ammonia की physical properties को, सबसे पहले हैं, हम लोग discuss करेंगे physical properties को, तो ammonia को लेकर के मेरे को बहुत अच्छा incident, खुद के साथ एक incident याद है, मैं आप लोगों से share करना चाहूंगा, मैं practical कर रहा था, मेरे masters की बात आई थी और bachelor final years की बात है, तो मेरा friend आया और उसने मुझे एकदम से ammonia inhale करवा दिया, ठीक है, उसने का just check this out, और जैसे मेरे नाक में ammonia गया, I still till now, I still remember कि किस तरीके की वो एक pinch करने वाली smell थी, जो सिदा मेरे दिमाग तक गई, बहुत खतरनाक smell थी इसकी, तो महां से मुझे याद रहता है कि जो ammonia है, यह pungent order, pungent order है ammonia का, मतलब उस evening तक मेरा उस evening तक उस incident के बाद मेरा पूरे time सरदर दरा, इतनी खतरनाक smell होती है आपके ammonia की, तो strong ammonia की बात करें तो हम लोग इसकी बहुत pungent smell होती है, और colorless gas होता है, and this is your colorless gas, ठीक है, now one of the important thing यह जो है, कि ammonia show, ammonia show, hydrogen bonding, ammonia के पास tendency होती है कि वो hydrogen bonding को show कर सके, तो किस तरीके से यहाँ पर देखिए students, ammonia जो है, इसमें nitrogen है, और nitrogen की जो electronegativity होती है, that is approximately 3 ना, 3 के करीब है, तो यहाँ पर आपके पास में delta negative charge और इस पर किया आपका delta positive charge है, और यह जो है आपका, दूसरे ammonia molecule के साथ में interacted रहेगा इस तरीके से, तो यहाँ पर आपके पास में intermolecular hydrogen bonding involved है, इंटर molecular edge bonding involved है, ठीक है, तो hydrogen bonding का एक रूब बता देता हूं कि hydrogen जब attach होता है किसी small item के साथ में और जिसकी हाई एलेक्टो नेटिवटी हो तो वो किसके लिए जाता है आपका hydrogen bonding के लिए जाएगा और यही रिस्पॉंसिबल होता है हाईट्राइट्स में डिसकस कर रहा है कि पूरे ग्रूप में किस तरीके से इनका boiling point और boiling point और melting point वेरी करता है अधर मेंबर के साथ में तो इसको याद रखेगा कि liquid अगर यह solid or liquid state में exist कर रहा है तो उसके पीसे जो reason है वो है इसका melting point or sorry इसका hydrogen boiling okay now next जो इसके अंदर में property है एक एल to capable and why it is soluble in Water it is soluble in water to the tendency to form new treatment ses to form इसके पास tendency है कि क्या शो कर सकता है आपका hydrogen bonding को शो कर सकता है तो जैसे आपके पास में ammonia है ammonia को गर मैं water में dissolve कर आता हूं तो यह किसमें तूटता है आपका it is converted into ammonium hydroxide ammonium hydroxide जो कि क्या है it is the constant of ammonium ion and hydroxide ion तो अगर कोई आप से ऐसा पूछे कि liquid ammonia की form तो आपका liquid ammonia की form यह है जिसको हम क्या कर सकते है चेक भी कर सकते है इसका basic nature भी litmus test अगर हम करें अगर इसका litmus paper test करें हम लोग अगर इसका हम लोग litmus paper test करें तो usually किसमें करण करता है red को red to blue में यह litmus paper को convert करेगा तो this is the property of ammonia that on dissolving in water water में क्या dissolve करने पर क्या बनाएगा आपका ammonium hydroxide form करेगा और ammonium hydroxide इसके पास में इसके पास रीजन यह है कि इसके पास यह hydrogen bonding को form कर सकता है वह कोई भी compound आपका water में dissolve होगा जो generally क्या करेगा आपका इसके पास tendency होगी hydrogen bonding को form करने की वाटर में नौ जो next property हम लोग के पास पास में ammonia की तो it act as a weak base it act as a it act as a weak base ठीक है यह क्या करेगा आपका वीग बेस की तरह act करेगा और इसके पास tendency होगी acid के साथ करने के बाद में form क्या करेगा यह अगर हम लोग ammonia है ammonia को rate कराते एक साथ में तो यह work करेगा salt थिया यह है और क्या करेगा फॉर्म अमूनियम salt क्या करेगा यह यह क्या करेगा आपका Ammonium salt को form करेगा form Ammonium salt ठीक है इस तरीके से और भी आप देख सकते हो चाहे तो इस तरीके से रियक्शन है HCL हमारे पास में Acid है और यह आपके पास में Ammonia जो आपका बीक बेस की तरह आपकर रहे तो इस सिंपल आसेड बेस एक्शन ओके नाव डियर सुडेंट्स हम लोगों के पास में अगली जो प्रॉपर्टी अम्मूनिया की इब और को जरद्रेकरश आपका इखिबिट करेगा सबसे पहले थेแต्र जो एक्ट लिएग जो हो जो प्रह में यह Euro हाइट्रॉप्ट हाटे एक। इस एस हल्यवा प alors और साथ में आपका ammonium का salt बनाएगा उसी तरीके से FECL3 के साथ में हम लोग ठीक है फेरिक क्लोराइड के साथ में हम लोग ammonium hydroxide को react कराते है तो इस फॉर्म करता है redis brown PPT को ठीक है redis brown PPT फॉर्म करेगा और साथ में आपका release करेगा ammonium chloride को तो इन दोनों करते हैं ammonium hydroxide या ammonia का amount liquid ammonia का amount अगर बढ़ा देते हैं तो liquid ammonia का amount बनाने पर जिंक क्लोराइड है ammonium hydroxide के साथ जब rate करेगा तो जिंक hydroxide फॉर्म करेगा जो की पहले क्या होता इक का insoluble PPT की फॉर्म में हो यह भी आपका सॉलिबल कॉम्लेक्स को जन्रेट करते हैं और जब इंसॉलिबल होता है इंसॉलिबल केस का बात आपके पास में जम लोग क्या करते हैं लिमीटेड अमूंट अपर बेस्ट को यूज़ करते हैं तो इस वर the properties regarding the ammonia नाव दियर सुदेंट्स एक बहुत ही इंट्रस्टिंग प्रॉपर्टी मैं आपसे डिस्कॉस करने वाला हूं और इस इस पर आपका NCRT पर बेस्ट क्वें टेक्स आप देखेगा और इसको सॉल कीज़ेगा डाट इस ammonia can act as ammonia can act as Lewis-based ammonia can act as Lewis-based तो पहले में थोड़ा आप लोगों को आईडिया दे देता हूं कि Lewis-based होते हैं आप लोगों ने पढ़ रखे होंगे बच्पन मुझे पता है तो ammonia क्या होता आपके पास में इस तरीके से नाइट्रोचन है बीच में और इसके पास अवलेबल है यहाँ पर लोन पेरнулे ओके और इनहीं लोन पेर की वज़े से ड्यू तो प्रिजिन समड़ दिज memor में थे टारा काम करता है इसके lais हूए यह फिर्वेर है था्यज थ कर सकता है गूच नो पर सकता है है डौट्स कर सकता है तो ज्यादा सही रएगा थी कैप लोगों के पास में नेक्स समेस्टर में में एक topic है that is आप लोगों के पास में next semester में एक topic है that is your coordination complex वहाँ पे आप जानेंगे की coordination complex में की Lewis based और Lewis acid based chemistry किस तरीके से important rule play करती है in the formation of complex तो उसी तरीके के कुछ scenario है यहां पर कि अगर मैं क्या करतो copper salt के साथ में ठीक है कि अगर मैं इसको copper salt के साथ में rate कराता हूं अमोनिया को तो यह फॉर्म करता है copper tetra amine complex it is going to form copper tetra amine complex for most of ammonia को जब में rate करा हूं यहां पर तो यह क्या करेगा आपका copper tetra amine complex form करेगा जो कि आपका deep blue color का complex होगा ठीक है जो कि आपका deep blue color का solution होगा और इसकी बेटा है जो होती है वो SP2D होती है चलो है इसका जो कलर है वो that is your deep blue color another property is कि कि अगर मैं AGCL के साथ में AGCL आपका PPT form है और मैं इसको आपका PPT बनाता है और मैं इसको अगर amine के साथ reaction करवाता हूं तो मोल्स अमोनिया के साथ इस कुरेशन करवाता हूं तो it is also going to form a colorless complex it is also going to form a di-argin colorless complex di-amine-argin complex और यहां पर यह जो color है आपका इसका जो है colorless रहेगा लेकिन यह property क्या है अगेन यहां पर आपके पास में अमोनिया जो प्रॉपर्टी एक्जिविट कर रहा है डाट इस प्रॉपर्टी ओफ लुइस बेस एन एक डॉनर गुरूप की तरह आपका behavior शो कर रहा है तो डियर स्टुडेंट्स यह तो थी अमोनिया की फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में की अमोनिया की तरह है और उसकी केमिकल प्रॉपर्टी भी मैंने डिसकस कर लिए उनकी से रिलेटेट जो रियक्शन से जितना आपको याद रखना है आप लोगों को समझ में आया होगा फर्दर आगे जो है मैं आप लोगो यूजस बता देता हूं कि अमोनिया की यूजस क्या क्या है यहां पर रेफ्रिजिरेटर फ्लूइड लिख लिए जाप लोग है ना रेफ्रिजिरेटर फ्लूइड में इसको यूजस किया जाता है तब तक के लिए आप लोग इन लेक्चर को देखिए अच्छे से बढ़िए लाइन टू लाइन पढ़िए और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात में आप लोगों को पताने वालों कि जल्दी हमारे इस चैनल पर हम लोग एक क्वेश्चन बैंक सिरीज स्टार्ट करने व तक कि आपको इन टाइम उफ एक्जाम जब आपका इक्जाम टाइम आयका तो आप उनको अच्छे से एक बार देखें तो इसली आपको सारी जे समझ में आ है अल्ट वेरी बेस्ट गाइस वर एक्जाम और ये बेस्ट वर शुट इस्ट आप लोगों को चीजें बहुत हुआ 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 है